हेलो दोस्तों, दोस्तों आप घर बैठे, असली पैसा कमा है, डाउनलोड करें रोजधन एप, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्सन बॉक्स में दिया गया है, यह एप बहुत ही कमाल किया है, और इस पर आप गेम्स खेल कर, आर्टिकल्स पर कर, और दोस्तों को रिफर करकर, दोस्तों, आज फिर मैं आप सभी के लिए, भूतों की कुछ और सची डेरावनी कहानिया लेकर आया हूं, तो अगर आपको सची डेरावनी कहानिया सुनना पसंद है, तो जल्दी से हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लिजे, हम अपते में कई सारी सची डेरावनी कहानिया आ दिलीप ने हमें वेजी है तो आगे की कहानी मैं आपको दिलीप के point of view से सुनाऊंगा मेरा नाम दिलीप है ये मेरे साथ घटी बिल्कुल सची घटना है ये बात तपकी है जब मैं अपने मामा के लड़के के साथ किसी जरूरी काम से एक बड़े सहर कें लिए ट्रेन से निकला था ट्रेन से सफर के लिए हम इतनी जल्दी में थे कि अपने साथ खाने पीने का सामान लाना ही भूल गए थे ट्रेन से सफर के लिए हम सुबेद 10 बजे ही निकल चुके थे और करीब 10.30 बजे तक हमारी ट्रेन भी इस्टेशन पर आ गई थी और फिर हम हमारी सीट पर बैट गए मेरे मामा का लड़का मेरे सामने वाली सीट पर बैठा था ट्रेन से सफर के दौरान अब रात क्यार बच चुके थे और ट्रेन अपनी तेज रप्तार से चले जा रही थी और अब भूग से मेरे पेट में चुहे कूदने लगे थे और फिर कुछ समय बाद जब ट्रेन एक छोटे से स्टेशन पर रुखी तब मैंने सोचा की ट्रेन से उतर कर देख लेता हूँ सायद कोई खाने पीने का सामान बेचने वाला मिल जाए और फिर मैंने ये बात मामा के लड़के को बताई और ट्रेन से नीचे उतर कर इस्टेशन पर किसी खाने पीने की सामान बेचने वाले की तलास करने लगा और फिर वोश चोटे से इस्टेशन पर मैंने देखा की वहाँ खाने पीने की एक दुकान भी नहीं थी और तो और उस स्टेशन पर इंसान तो क्या उसकी परच्छाई कभी नामों निसान नहीं था निरास होकर में वापस ट्रेन की तरफ पलट कर दो कदम आगे बढ़ा ही था कि तभी मेरे पीछे से मुझे एक आवाज आई वो आवाज एक औरत की थी जो बोल रही थी कि तुम जिस चीज की तलास कर रहे हो वो मेरे पास है उस औरत की यह बात सुनते ही मैं एकदम से रुख गया और मैंने पीछे पलट कर देखा तो मैंने देखा कि मेरे पीछे मुझे पांच कदम की दूरी पर एक बुढ़ी औरत खड़ी थी जिसके बाल सफेद थे और खुले हुए थे और उस बुढ़ीया ने अपने गले में एक लोहे का कड़ा पहना हुआ था खैर मैंने उस औरत की बात पर हैरानी से उसे पूझा कि तुम्हें कैसे बता मुझे क्या चाहिए मेरी बात पर वो बुढ़ी औरत पहले तो कुछ देर तक सांथ रही और फिर बोली तुझे जो चाहिए उसके लिए तुझे मेरे पीछे-पीछे मेरे साथ आना होगा और फिर इतना बोलकर वो औरत इस टेशन से थोड़ी दूर पर बनी एक छोटी सी जोपड़ी की तिरब जाने लगी उस औरत की आवाज काफी भारी थी मगर मैंने इन सब चीजों पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि भूख से मेरी हलत खराब हो रही थी और फिर मैं भी उस औरत के साथ उसके पीछे-पीछे जाने लगा मगर अभी मैं उसके पीछे-पीछे दो-चार कदम आगे बढ़ा ही था कि तभी मैंने जो देखा वो देखकर मेरे पसीने छूट गए और मैं पसीने से लटपत हो गया मैंने देखा कि उस औरत के पैर उल्टे थे और मेरी और मुड़े हुए थे और तो और उसके पैरों पर सिर्फ दो उंगलिया ही थी जो कि बेहदी अजीब थी वो सब देखकर मैं इतना डर गया कि मेरे हाथ माँ फूलने लगे और फिर तभी चलते-चलते वो बुढ़ी औरत अचानक से मेरी और पल्टी और फिर मैंने जो देखा वो देखकर मेरी जान हलक में डग गई मैंने देखा कि उस बुढ़ी औरत का चेहरा अब बेहदी भयानक हो चुका था और उसकी आखे सफेद और शमकिली थी बिल्कुल किसी सफेद खोपड़ी की तरह मैं उस भयानक बुढ़ी औरत को देखकर कुछ समझ पाता उससे पहले वो भयानक बुढ़ी औरत गुस्ते से चीकती हुई मेरी तरफ बढ़ने लगी वो अरबी भासा में कुछ पर बढ़ाती हुई मेरी तरफ आ रही थी और फिर उस भयानक बुढ़ी औरत को अपनी तरफ आता देख मैं भी भागने लगा भागते भागते मैं ट्रेन के पास पहुँच गया और मैं ट्रेन पर चड़ने ही वाला था कि तभी उस भयानक बुढ़िया ने मेरी गरदन पकड़ी और अपने बड़े और नुकीले नाखून मेरी गरदन पर धसा दिये दर्द और खौप से मेरी चीक निकल पड़ी और फिर तभी वो भयानक बुढ़िया मुझे घसीट कर उसी छोटी सी जोपड़ी की तरब ले जाने लगी मगर तभी रेन से मेरे मामा का लड़का मेरी चीक सुनकर इस्टेशन पर आ गया और फिर उसने भी उस भयानक बुढ़ी औरत को देखा और फिर फोरण उसने उस बुढ़ी औरत को धक्का दे दिया जिससे वो बुढ़ी औरत मुझे कुछ दूर हो गई और फिर तभी मेरे मामा का लड़का मुझे खीच कर मेरे साथ ट्रेन की तरब भागने लगा मगर तभी वो भयानक बुढ़िया अचानक से हमारे सामने आ गई और फिर उसने गुस्तर से मेरे मामा की लड़के की गरदन पकड़ ली और उसे हवा में उठा कर जमीन पर पटक दिया और फिर वो भ्यानक बुडिया अजीब तरह से गुराते हुए मेरे मामा के लड़के के उपर बैट गई और बेरहमी से उसका गला दबाने लगी वो सब देखकर मेरे रॉंग्टे खड़े हो गए और मैं अपनी जान हतेली पर लेकर वहाँ से भागा और ट्रेन पर चड़ गया मुझे पता था कि मैं आके लिए मेरे मामा के लड़के की कोई मदद नहीं कर सकता था इसलिए ट्रेन पर मैंने ये बात और लोगों को बताई और फिर उन्हें अपने साथ लेकर मैं इस्टेशन पर उत्रा और फिर मैंने जो देखा वो देखकर मेरे पैरों के नीचे से जमीनी किसक गई मैंने देखा कि मेरे मामा का लड़का और वो भयानक बुड़िया इस्टेशन पर दूर दूर तक कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे और तो और वो छोटी सी जोपड़ी भी वहां नहीं थी उसके बाद मैंने मेरे मामा के लड़के को बहुत ढूरा मगर वो मुझे कहीं नहीं मिला और नहीं मुझे वो भयानक बुड़िया फिर कभी दोबारा मिली पुलिस ने भी था खायर कर इस केस को बंद कर दिया दोस्तों आज इस घटना को हुए 17 साल हो चुके हैं मगर आज तक मेरे मामा के लड़के का कुछ भी पता नहीं चल पाया दोस्तों आपको क्या लगता है मेरे मामा के लड़के के साथ क्या हुआ होगा मुझे कमेंट में जरूर्ब बताएं तो दोस्तो ये थी मेरे और मेरे मामा के लड़के के साथ गटी बिल्कुल सची घटना दोस्तो हमारी दूसरी कहानी हमारे ही एक फिवर सचिन ने हमें भेजी है तो आगे की कहानी मैं आपको सचिन के point of view से सनौँगा मेरा नाम सचिन है ये मेरे और मेरे दोस्त नीरज के साथ गटी बिल्कुल सची घटना है ये बात साथ साल पहले की है मैं और नीरज आर्मी की तैयारी कर रहे थे इसलिए हम दोनों हर रात गाउं के बाहर के कच्चे रास्ते पर दौर लगाने जाया करते थे उस रात भी हम दोनों दौर लगाने के लिए गाउं के बाहर के कच्चे रास्ते पर गए हुए थे मगर हमें क्या पता था कि वो रात हमारे जिन्दगी की सबसे बुरी रात जाबित होने वाली है उस रात जब मैं और नीरज गाउं के बाहर के कच्चे रास्ते पर दोड़ रहे थे तब पता नहीं क्यों मुझे बहुत अजीब सा मैसूस हो रहा था मुझे ऐसा लग रहा था जैसे यहां सिर्फ मैं और नीरजी नहीं हमारे साथ और भी कई लोग है जो हमारा पीछा कर रहे है मैंने कई बार पीछे पलट कर भी देखा मगर मुझे मेरे पीछे दूर दूर तक कोई नेजर नहीं आया और फिर कोई हमारा पीछा कर रहा है मैंने इसे अपना भहन सौझा और दोड़ना जारी रखा और फिर दोड़ते हुए मैं नीरज से आगे निकल गया और फिर कुछ दूर आगे जाने के बाद मुझे नीरज की चीख सुनाई दी नीरज की इतनी भहनक चीख सुनकर मैं दोड़ते हुए एकदम से रुख गया और मैंने पीछे पलट कर नीरज की तरब देखा तो मैंने देखा कि कई सारे काले साय नीरज को घसीट कर गाओ के रास्ते के बाई और फैले घने जंगलों में ले जा रहे हैं और नीरज बार बार चीखे मारता हुआ मुझे मदद के लिए बुला रहा था और फिर तभी नीरज हमेशा के लिए सांथ हो गया और उसकी मौत हो गई चांद की रोसनी में मैंने देखा कि एक काले साय ने नीरज का सर उसके धर से अलग कर दिया और तड़पते हुए नीरज ने उसी वक्त दम तोल दिया वो सब देखकर मेरे रॉंग्टे खड़े हो गए और मेरा सरीर पीला पड़ गया और मैं बेसुत होकर जमीन पर गिर पड़ा और फिर जब मुझे होस आया तो मैंने देखा कि रात अब और गहरी हो चुकी थी और मौसम बदलने लगा था काले बदल च्छाने लगे और फिर तभी मुझे नीरज की आवाद सुनाई दी बाई उट भाग जा यहां से वर्णा यह पिसाच तुझे भी मार कर खा जाएंगे अब मैं और देर तक इन्हें नहीं रोक सकता भाग जा यार तू नीरज की बात सुनकर मैं फॉरन वहां से अपनी जान हाथेली पर लेकर भागने लगा हैरानी की बात तो यह थी कि मुझे नीरज की बस आवाज ही सुनाई दे रही थी जबकि नीरज मुझे चारो तरब दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा था और फिर भागते भागते मैं अपने घर पहुँच गया मगर मैंने यह बात किसी को नहीं बताई और चूप चाप अपने कमरे में जाकर लेट गया उस राद डर और खौप से मुझे नीन नहीं आई और फिर मुझे करीब एक महिने तक लगातार बुखार भी रहा नीरज के परिवार वालों ने उसे खुब ढूंडा लेकिन पिछले साथ सालों में आज तक नीरज का कुछ पता नहीं चला नीरज की मौद मेरी आखों के सामने ही हुई थी जब एक नर्भच्ची पिसाच ने उसका सर उसके धर से अलग कर दिया था मगर हैरानी की बात तो ये है कि आस तक किसी को उसकी लास तक का पता नहीं चला तो दोस्तों ये थी मेरे साथ घटी बिल्कुल सची घटना हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो ये आप सब तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये कहानिया मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना यार आपकी कमेंट का मैं बेसबरी से इन्तजार करता रहता हूँ दोस्तों आगे की कहानियां हमारे पिछले एपिसोड की हैं अगर आपने वो कहानियां सुन रखी हैं तो आप इस video को यहीं पर investigative कर सकते हो अगर आपने वो कहानियां अभी तक नहीं सुने हैं तो आप इस वीडियो को आगे continue कर सकते हो लेकिन उसके साथ दोस्तों मैं आपको एक जरूरी बात बताना चाहता हूँ अगर आप लोग अपने साथ घटी किसी भी सच्ची कहानी को हमारे साथ सेयर करना चाहते हैं तो आप हमें सेयर कर सकते हैं हमारे इस्टाग्राम आइडी पर इस्टाग्राम आइडी है जैसुकला जी मेरा नाम हेमंध है ये मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है ये बात तब की है जब मैं अपने दोस्त प्रसांद की साधी में जा रहा था रात के साथ बच चुके थे और मुझे मेरे दोस्त की साधी में पहुँचने के लिए बस से जाना था लिहाजन मैं बस पकड़ने के लिए गाउं के बस इस्टेशन पर पहुँचा जब मैं बस इस्टाप पर पहुचा तो वहाँ आसपास मेरे सिवा कोई भी नहीं था मैं वही बस के आने का इंदिजार करने लगा मैं बस का इंदिजार करी रहा था कि तभी मेरी नजर वही बस इस्टाप पर एक लड़की पर पड़ी तभी उस लड़की को देखकर मैं सोचने लगा कि अरे ये लड़की कब यहाँ पर आ गई जबकि अभी तो यहाँ पर कोई भी नहीं था और तो और मैं वही पर था और रास्ते की ओर ही देखकर बस के आने का इंतजार कर रहा था तो फिर ये लड़की मेरे पलक जबकते ही अचानक यहाँ कैसे आ गई उस लड़की ने अपना सर नीचे जमीन की तरब जुखा रखा था और तो और वो लड़की अर्भी भासा में कुछ बड़बड़ाय जा रही थी मैं उस लड़की को देखकर पता नहीं क्यों डड़ने लगा था और फिर मेरी नजर उस लड़की के पैरों पर पड़ी तो मैंने जो देखा वो देखकर मेरे पसीने छूट गए और मैं पसीने से लटपत हो गया मैंने देखा कि उस लड़की के पैर उल्टे थे सर नीचे की योड जुखा रखा था इसलिए मुझे उसका चेहरा साप नहीं दिख पा रहा था और फिर तभी वो लड़की मेरी तरफ बढ़ने लगी और फिर उस लड़की को अपनी तरफ हाता देख मेरे रॉंक टेखड़े हो गए और मैं वहां से भागने लगा मगर मैं वहां से भाग नहीं पा रहा था मैं एक ही जगा पर दोड़े जा रहा था और फिर तभी वो लड़की अचानक से मेरे सामने आ गई और फिर मैंने उस लड़की का भयानक चेहरा देखा उस लड़की का भयानक चेहरा देखते ही मेरी चान हलक में अटक गई और सकपका कर मैं जमीन पर गिर पड़ा मगर तभी उस लड़की ने एक जटके से मेरी गरदन पगड़ ली और मुझे हवा में उपर टांग दिया और फिर वो लड़की जोड जोड से हसने लगी और उस लड़की ने मेरी गरदन इतनी बेरहमी से दबा रख की थी कि कुछी समय में मेरी सांस अटकने लगी और मेरा सरीर पिला पढ़ने लगा और फिर तभी मुझे रास्ते पर बस आती दिखी और उस बस को देखकर वो भयानक लड़की मुझे जमीन पर पटक कर वहाँ से गायब हो गई बस ड्राइवर ने भी उस भयानक लड़की को देखा था और उसने फोरण बस रोकी और मुझे बस में विठा कर उसने बस को फूल स्पीड में उस जगा से आगे निकाल दिया रास्ते पर उस बस ड्राइवर ने बदाया कि वो एक लड़की की भटकती आत्मा थी जिसकी इसी बस इस्टॉप पर एक बस के नीची आ जाने से मौत हो गई थी तब से उसकी आत्मा इसी बस इस्टॉप पर भटक रही है मगर बस को देखकर वो लड़की की आत्मा गायब हो जाती है आगे उस बस ड्राइवर ने बदाया कि और जब उस लड़की की भटकती आत्मा को इस बस इस्टॉप पर कोई अकेरा इंसान दिखता है तब वो उस पर हावी हो जाती है और उसे जान से मान कर उसका खून पीती है उस बस ट्राइवर की बात सुनकर मेरे रॉंग टे खड़े हो गए और फिर मैंने मेरी जान बचाने के लिए उस बस ट्राइवर को धन्यवाद कहा आगे मैं अपने दोस्त प्रसांद की साधी में पहुचा और फिर मैंने उसे अपने साथ घटी सारी घटना के बारे में बताया मेरी बात सुनकर प्रसांद भी बेहादी डर गया खेर मैंने उसे उसकी साधी की बधाई दी और फिर अगले ही दिन मैं वापस अपने घर लोड़ाया मगर इस बार मैंने बसकी बजाए ट्रेन से सफर किया वैसे तो इस घटना को हुए अब काफी वक्त कुजर गया है मगर आज भी उस दिन की घटना को याद करके मेरे रॉंग्टे खड़े हो जाते हैं तो दोस्तों ये थी मेरे साथ घटी बिल्कुल सची घटना दोस्तों हमारी दूसरी कहानी हमारे ही एक वीवर अभिनेस ने हमें भेजी है तो आगे की कहानी मैं आपको अभिनेस के point of view से सनाऊंगा मेरा नाम अभिनेस है ये मेरे और मेरे दोस्त वीवेक के साथ घटी बिल्कुल सची घटना है ये बात तब की है जब मैं और विवेक देराथ खर लोट रहे थे रास्ते पर चलते हुए अब हम गाउं के बाहर के कबरिस्तान तक पहुँच चुके थे कबरिस्तान के पास पहुँचते ही मैंने मेरे दोस्त विवेक से कहा कि भाई और ते चल ये जगे ठीक नहीं है मेरी बात सुनकर विवेक हसने लगा और मुझसे बोला कि क्या यार अवल दर्जे का डरपोक है तू ये कब्रिस्तान देखकर डर रहा है अब भूतूत कुछ नहीं होते और इतना कहकर हसते हुए विवेक ने कब्रिस्तान के सामने थूख दिया और फिर विवेक मुझसे बोला कि देख इस कब्रिस्तान के सामने मैंने थूख भी दिया और मैं यहीं हूँ आज देखते हैं कि भूत मेरा क्या उखाडते हैं दोस्तों आपको तो पता ही है कि ऐसी जगों पर धूकने या फिर पेसाब करने पर उसका अंजाम कितना भयानक हो सकता है विवेक की इस हरकत से मैं बेहद ही घबरा गया और मैं समझ गया कि अब कुछ बहुत कलत होने वाला है और फिर मैं विवेक को घसीट कर गाउं ले जाने लगा मगर अभी मैं विवेक को लेकर कुछ दूर आगे बढ़ा ही था कि तभी मैंने जो देखा वो देखकर मेरे पसीने चूट गए और मैं पसीने से लत्पत हो गया मैंने देखा कि वो कब्रिस्तान भी हमारे साथ ही चल रहा था और फिर मैं और विवेक दोनों ही बेहत घबरा गए और पूरी जान लगा कर हम वहां से भागने लगे और फिर भागते भागते मैं गाउं पहुँच गया और फिर मैंने विवेक को आवाज देते हुए मेरे पीछे देखा तो मैंने देखा कि विवेक मेरे साथ नहीं था वो देखकर मैं बेहादी घबरा गया और फिर मैंने फोरण सारी बात गाउं की लोगों को बताई मेरी बात सुनकर सभी गाउंवाले फोरण उस कबरिस्तान की तरब भागे मैं भी गाउंवालों के साथ कबरिस्तान की तरब भागा और फिर जब मैं सभी गाउंवालों के साथ कबरिस्तान के पास पहुचा तो मैंने जो देखा वो देखकर मेरे रौंग्टे खड़े हो गए मैंने देखा कि विवेक की मौत हो चुकी है और उसकी लास खबरिस्तान के सामने इतनी विवस्त हादत पर पड़ी थी कि उसको एक नजर देख पाना भी बहुत मुश्किल हो रहा था विवेक की आँखों की पुतलिया नहीं थी और उसके मांस के लोथले रास्ते पर इधवदर बिखरे पड़े थे दोस्तों वैसे तो इस घटना को हुए अब काफी वक्त गुजर गया है मगर आज विवेक की मौत पूरे गाउं में एक रहे से बनी हुई है दोस्तों आपको क्या लगता है विवेक की मौत कैसी हुई होगी हमें कमेंड में जरूर बताएं तो दोस्तों ये थी मेरे और विवेक के साथ गटी बिल्कुल सची घटना मेरा नाम प्रकास है ये मेरे साथ गटी बिल्कुल सची घटना है ये बात आज से पांच साल पहले की है मैं एक नए घर पर सिफ्ट हुआ था और उस दिन उस घर पर मेरी वो पहली रात थी इसने पहले मैं जिस घर पर रह रहा था वहाँ पर भी मैं अकेला ही रहता था मगर उस घर का किराया बहुत ज्यादा था और मैं किसी सस्ते और अच्छे घर की तलास में था और फिर जिस घर में मैं सिप्ठ हुआ वो घर मुझे बेहादी सस्ते दावों पर किराय पर मिल गया था वो घर बेहादी बड़ा था और इतना बड़ा और बेहतर घर इतने कम किराय पर मिल जाने की तुम मुझे कभी उमीद ही नहीं थी उस घर पर जाने से पहले मुझे इस घर के आसपास रहने वाले लोगों से पता चला था कि वो घर सही नहीं है और कई लोगों की उस घर पर मौत हो चुकी है और तब से ये घर बंद पड़ा है आसपास के लोगों की बाते सुनकर और यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। उस राज जब मैं उस घर पर सो रहा था। तब मुझे ऐसा लगा कि कोई मेरे उपर आकर बैट गया है। और फिर अचानक मेरा सरेर काफी भारी होने लगा। इतना कि मैं सास भी नहीं ले पा रहा था। और फिर तबी हरवडा कर मैंने अपनी आखे खोली तो मैंने जो देखा वो देखकर मेरे पसीने छूट गए और मैं पसीने से लटपत हो गया। मैंने देखा कि मेरे उपर एक सैतान बैठा था जो बेहदी आकरामक और भेंकर था। उस सैतान के सिर पर एक सींग निकला हुआ था और उस सैतान की आखे लाल थी बिल्कुल किसी लाल बल्ब की तरह। और तो और उस सैतान के सरीर पर बेहत ही बड़े बाल थे और उस सैतान के दान बेहत बड़े और नुकीले थे और उसके मुझे से बाहर निकले हुए थे और फिर तभी उस सैतान ने गुस्से से मेरी गर्दन पकड़ ली और मुझे हवा में उठा कर उसने जमीन पर पटक दिया और फिर वो वहां से गयाब हो गया उस वक्त मेरी हलत इतनी खराब हो गई थी कि मैं ठीक से उठ भी नहीं पा रहा था मगर फिर हिमत करके मैं उठा और अपनी जान हाथ हेली पर लेकर उस घर से बाहर भागने के लिए दोड़ा मगर अभी मैं कुछ दूर भागते हुए पहुँचा ही था कि तभी अचानक वो सैतान एक बार फिर मेरे सामने आ गया और फिर उसको अपने सामने देखकर मेरी चीक निकल गई और मैं सक पगा कर जमीन पर गिर पड़ा और फिर तभी वो सैतान मुझे घसीट कर घर की छट पर ले गया और फिर उस सैतान ने मुझे उस घर की छट से नीचे फेंक दिया और फिर मुझे कुछ याद नहीं है मैं बेहोस हो चुका था और फिर जब मुझे होस आया तब मैं हॉस्पिटल में था मेरे सर पर कई टांके आये थे और मेरा दाया पैर तूट गया था और उस पर सडन पर जाने की वज़ा से डॉक्टर्स को मेरा पैर काटना पड़ा मुझे होस्पिटल पर उसी घर के आसपास रहने वाले लोगों ने एडमिट करवाय था दोस्तों उस घटन से जरूर मेरी जान तो बच गई मगर मैं जीते जीते भी मरने के समान हो गया हूँ मेरे साथ घटी इस घटना के बाद मैं वस इतना ही कहूँगा कि भूत प्रेथ होते हैं और हमें हमेशा इनसे बच कर रहना चाहिए तो दोस्तों ये थी मेरे साथ घटी बिल्कुल सची घटना भचाँ टिल्ड़ कि अनसे बार्गे कRIछए मेरे साथ अनसे मेरे साथ लाती दोस्तों ये कि अमक्ना अनसे करव दें राती भी सबस्तों दोस्तों झाल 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 झाल